आज मैं आपके सामने इनिस्फरी के जेजू पोमेग्रेनेट रिवर्टलाइजिंग इमल्सन का रिव्यू करने जा रही हूँ जो कि आपको 160 ml 1400 में मिलता है 1400 रुपए में या आप नाइका से या इनिस्फरी के वैपसाइट से परचेस कर सकते हो ठीक है इसके पीछे एक स्टिकर था एंड ये कार्ड़ बोर्ट पैकिंग में आता है जो कि कर दूंगे आपको मेड इन कोरिया ये कोरिया का ब्रैंड है ये एक इमल्सन है अब ये इमल्सन क्या होता है कभ यूज करते हैं इसके बारे मैं आपको डिटेल में थोड़ा थी हूँ इन ये पॉमक्रेनथ सीड ओल से बना हुआ है सबसे पहले बात करते हैं इसको कभी यूज करते हैं तो इमल्सन को हमेशा आपको सीरूं के बाद यूज करना होता है और इमल्सन करता क्या है तो ये एक लाइड masculine water waste mausuriger होता है जो आपके hydration को retain करता है फिर next question आता है कि इमल्सन को मौशराजर के बाद लगाना चाहिए या पहले लगाना चाहिए कि मौशराजर हमें लगाना भी चाहिए या नहीं चाहिए ये बात आती है तो अगर आपकी skin को need है अगर आपकी super dry skin है तो आप इसको इमल्सन को लगाने बाद कोई सी भी इमल्सन को लगाने के बाद आप मौशराजर लगा सकते हो अगर आपकी skin super dry है या आपको need है oil skin वालों को तो अगर आप इतना सही लगा लेते हो तो enough है फिर उसके बाद next question आता है कि एमल्सन and essence जो एक आते हैं serum आते हैं तो वो क्या same होते हैं तो जी हां की serum जो होता है वो बहुत light weight होता है और essence and emulsion का जो texture होते हैं वो same होते हैं बस sometimes थोड़ा सा थिक होता है कोई सा थोड़ा सा बहुत light होता है ये butter based moisturizer type के होते हैं जो कि आपकी skin को अंदर से hydrate करते हैं मिंस अंदर से आपकी skin hydrate लगती है moisturize लगती है सपल लगती है smooth लगती है अब उसके बाद next question आता है कि serum, empol, emulsion and essence आपको क्या साथ में आप लगा सकते हो सब कुछ तो ठीक है अगर एक अच्छा skin care आप कर रहे हो आपकी skin dry है आपकी skin को बहुत hydration की need है आपकी skin इतना चीज़ें अब्सॉर्ब कर सकती है तो आप serum लगाए फिर empol, emulsion लगाए and then essence लगाए इस तरीके से आप लगा सकते हो तो totally up to you depends कि skin को need है कितना आपको hydration चाहिए अगर oily skin वाले है या dry skin वाले आप serum लगा के emulsion लगा उसके बाद next आप अपने कोई सा भी normally moisturizer लगा के इसको top up कर सकते हो फिर उसके बाद आप इसके texture क को दिखाते हैं कि यह कैसा है चोटा सा इसमॉल सा यह इसको आपने हटाया just and जब आपको शेक करना है कोई सभी आप product यूज करो पहले आप उसको शेक कर लो थोड़ा सा and then आप थोड़ा अब सबसे पहले यह claim करते हैं कि आपकी skin आप देख सकते हैं एकदम light weight white टेक्शर है इसकिन में यह अब्जर्ब हो जाता है ठोड़ी देर के बाद यह oily skin वालों को थोड़ा सा थीक लग सकता है चिप चिप लग सकता है तो मैं इसको जिसे monsoon weather में थोड़ा सा avoid कर देती हूं इसको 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 कर देती हूं तो पर यह dry skin वालों को तो all weather यह सूट करेगा यह ब बहुत ही अच्छा प्रोड़क्ट है अगर आप इसके हो तो प्लीज इसको बाई जरूर करना बठाँ ऑईली स्किन वाले इससे मानसुन बेदर में आप इससे थोड़ा सा दूर रहेगा आवइड करियेगा क्योंकि यह बहुत ही हैवी लगता है पर यह सच में स्किन को आपक आप इसको कर सकते हो यह मैं हाइली रिकमेंट करूंगी आपको यह अगर आप लेते हो तो सच में आपको बहुत ही इससे बेनिफिट मिलेगा यह देखो आप देख सकते हैं थोड़ी देर के बाद आप इसको मसाज करके छोड़ दो हिंडिस के स्किन में अब्सर्व हो गया अच्छा हो तो डेफनेटली वाई कर सकते हो यह बहुत ही अच्छा है और वीडियो आपको जरा सी भी पसंद आई हो हैलफुल लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना लाइक कर देना और उसके साइड में जो बेल बटन है प्लीज उसको हिट कर देना ताकि आपको फीचर में केसन मिलती रहें बाई थैंक यू